पर फाइनली कस्टम क्लेरेंस भी मिल गई अपने सारे समान को गाड़ी कंटेनर में भी चड़ चुकी आप फुटेज देख सकते हो भाई इस तरह का पूरा पोर्ट होता है इतना बड़ा कंटेनर होता है यह अपनी माफिया स्कॉर्प्यों तो कंटेनर में लोड होने के अपना पार्किंग में थार बिल्कुल फिट आ गई है हलाकि स्कॉर्प्यों इस से लंबी और थोड़ी सी चोड़ी भी जाद है तो जादा जगह घेड़ती थी बट इस थार बिल्कुल फिट आ रही है और क्या रहे हो तुम बेच नहीं रहा है बेच नहीं है बस एक दो द झालि को रहा चीस याण लग रहा है अच्छी नहीं लगा चान से कोण बेची आनल क्या लाने है की लाने दो चुरी दो ग्रेट कोड़े पैक भी कर वा ला ले एंगे पापपा के लिए तक शाम लादी पापपा के लिए हमोगा बूंद टो किटने का किस रगा का कौन पर शाम देता आज गर गविटें अज़ा इक्यावन रुपय मिनिमॉज चलो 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 च कि अभी वैसे टॉंचल्स है तो नी बट भाई फिर भी मैं टॉंचल्स की दवाई लेकर जाना चाहता हूं ताकि अगर वहाँ पे कुछ भी होते है वाब पिस्टे तो दवाई हो अकने पास वन्ना मैंने एक बार थाइलेंड या बाली में दिखाया थे मेरे टॉंचल्स अगर इंटरनेशनल ट्रिप पे जा रहे हो तो इंडिया से ही दवाई लेकर जाओ अपनी ज्यादा वैटर रहेगा क्यों सही बात है कि नहीं है जी चलो दिखाने हम चले पूरी सब जिखाने आज है नो माई 2020 मैं हूँ अभी गुडगाओ में लेंडन से रिरेटिर काफी स अभी अपडेट्स में इस वाले व्लॉग में दूंगा कि अभी तक हम यहां से निकले क्यों नहीं है जब कि मैंने आपको बोला था कि हम आठ माई को निकल जाएंगे दुबाई के लिए तो वो क्यों पूस्पूंड हुआ और हमारी गाड़ी का क्या स्टेटा से बाई कहा है ना समझ गे ना बाकी मेरे हिसाब से यह लाश्ट ही व्लोग होने वाला है नोर्मल इसके बाद भाई डुबाई की सीरीज स्टार्ट हो जाएगी ओमान की फिर यूरोब और फिर सीधा यू के मज़े इदार नहीं इरान ओटर की तो भूली है मैं बाई में रोड ट्रिप दो साल फिर मैं स्कूल उसी में जाता है यह लोग सदर बजार का एरिया आ गया है जहां पर अपना पुराना गरुगा करता था अपनी जिंदगी के भाई 22 सेज साल मैं इस एरिया में रहूं यहां की एक एक दुकान वाले दुकान वाले भी जानने ही लग जए ते वैसे त दिकन्या, गौवर्मेंट, गर्ल स्कूल, मेरी बहने वगरा यही से पड़ी है मैं से देशवर से पढ़ा हूं यह आगया भाई हमारा पुराना घर मतला घर तो ही नहीं है देखो प्लोट है यहां पर इसने भी खरीदा है उसने पूरा प्लोट बना दिया अब शायद से व जो हमारी गोशिंग मशीन तीन आ और बहुत आप टीक पूरी चलने भी लगए थीन हजार रुप लगए यह लोग था बस ता थीन हजार रुपे मैं देखाने आए था मेन भाई हा पर यह मोटर है ना इसका क्या है कि इनोंने ऐसे पाइप सा चोड़ा हुआ जब मोटर ओन करके आप अगर खोल दोगो ना भाई साब इतना तगड़ा पानी निकलेगा बैठके नहाना वाना हो या स्विमिंग पूल में पानी भरना हो ना तो मस्त है अलाकि पानी बहुत बेस्ट होता है एक बर दिखाता हूं थोड़ा सब करके अच्छा मोटर ओफ है न मम्मी मोटर करना अंदर से पीछे वाली देखना वाई साब हां देखना क्या धार निकलेगी इसमें से तगड़ी ए आई आई करो चलगी चलगी आप देखना वाई थ्री टू वान गो वाई साब देख रहे हो बस बैस नहीं करना पानी अभी तो फिलाल टाइम निया लंडन से आके नह यार सर्दिया हो जाएक उस टाइम तक अगली गर्मियों में मेरे बड़ा सो स्विम्मिंग पूल है फुलाने माला यहां पर लगा के इसी से इसमें पानी भर देंगे पूरा मस्त फिर ओहो डुक्की लगा हो रोटी को बना रहे हो पूरी सब जिलाए तो मोड़ी सब जिला रुनो जब तक सो रहा है तब तक अंटी काम कर सकती है एक पार रुनो उठ गया फिर तो अंटी को भागना पड़ता है तो जल जल्दी साफ करवाता हूं आज क्योंकि हाउस टूर शूट करूँगा शायद अगर टाइम मिला क्योंकि नीदा रही है मुझे वैसे तो जाद मतला इतने पैसे वैसे बन जाए कि होम लोन जो भी उतर जाए जल्दी से चल्दी और इसके लिए पैसे जट जाए मस्तल मीराज को नहांगा देखना पूरी हासे बड़ी बड़ी लेट सेम इवनिंग मैं घर पहुचा और उसके बाद ऐसा सोया ऐसा सोया शाम के छे बजरे भाई साड़े पांच बजे मैं उठा हूँ और अब रेडियो के निकला हूँ थोड़ा समन का शूट उट करें बाहर जाके अपना जो पैंडिंग वीडियो बची है बट भाई उठते ही एक खतरनाक वाली क्रेजी गुड निउस आई है मतलब भाई आज का दिन बन गया व वाईरलेस आएगा उसमें एंड़ो डोटो तो है बाई जब एपल यूज करते है अपल का अलग इंटरफेस है एको मस्टा लगता है एपल का पूरा यूज करना एंड़ो डोटो में इतना मजा सा नहीं आता अब लंडेन वाली रोट्रिप में भाई है यह नहीं इसमें ए अपने पास भाई चलो जी थार को कर दिया पार्क अंदर अपनी पार्किंग में रात हो चुकी है अब ही मैं सोच रहा हूँ टाइम है निकल कल का दिन है परसो तो निकलना है तो उससे चाह की बेचूंगा अराम से तो कि पीछे से स्कोर पियो तो होगी नहीं टियागो हम करते है थार अंदर खड़ी भी रहेगी तो क्या ही दिखका था इतनी कुछ परशानी होगी नहीं आ के अच्छे सा रेट लगवा के एक्सेसरी सारी बेच के फिर बेचुगा अभी क्या बिग जाएगी पर फिर वही है एक दो लाग रुपे का लोस क्या ना समान का हुआ न अच्छे नहीं लग रहे है गोल मतोल सम्याह हुए है जिनों ने बनाया है उनका यह इए इंस्टाइड यह नंबर यह और वेबसाइड यह यह बहाए सब सही लग रहे है वेक्टराट कोन है ही क्या है तो टीशिट पर शकल शप्यों मेरी उन्हों बेज़ा बेजा बाईया मेरे को सदर बजार आना पड़ा है सूट केस खरीदने के लिए क्योंकि यह मैंने बोला तो हुआ था अभी शेक को लेने के लिए बट एंड मुमेंट पर यह हुआ है कि मेरे पास जाता समान था ही सूट केस में डालने वाला तो मैंने का कि मैं ही ले आता हूँ और उसमें स कुराने घर वाले अड़े में आचुका हूँ मैं सदर बजार यहां पर काफी सारी शॉपस है इनकी सूट केस वगरा क्यों अच्छे रेट पर भी मिल जाती है क्योंकि में सदर बजार और कॉम्पेटिशन बहुत है बस यही रीजन है और सुबह सुबह भाई एर कट और ब जगाई नहीं बचरी तो लेके क्या करने पड़े है बहुत सारे तो यह री भाई में जो सदर बजाल वरी रोड है उससे एक रोड पीछे यह वाली शॉप है भार भी लगा लिए अब तो चाचा ने चाची बैठी हुई है कैसे हो जी कैसे हो बहार अब सही लग रहा है पर लगेजिन स्टाइल यहीं से ले लेकते हैं लो जी यह वाला सूट के फाइनल कर दिया है सफारी का लिए सबसे लार्ज वाले साइज का है तो मर्पीश का कुछ 7-8000 रुपे बट 3,000 रुपे में पड़ा है डिसकाउंट के साथ अपने को इसमें अपना सारा ना खाने पीने का समाना आजेगा मस चलो जी चलो यह अभी मुझे बागी दुबाई की फ्लाइट टिकेट एंड वीजा वगारा के प्रिंट निकाल ले क्योंकि मेरा प्रिंटर हो गया खराब तो बाहर से करवाना पड़ेगा प्लस ओफिस जाना है वहां से अपना कैमरा उठा के ल एक लेन्स में ले जारा हूँ 16-35 व्लोगिंग के लिए वाइड एंगल लेन्स है F2.8 है तो नाइट में भी मस फुटे जाती है और वाइड एंगल से मस ब्लोग होता है एक बोड़ी ले जारा हूँ S3 की दूसरी वाली एंड इसमें लेन्स कोई नहीं ले जारा क्योंकि ल साधा वेट नहीं करवाता है यहीं पर बता जैता हूँ गुड न्यूस क्या है घर जाके तो मतलब ओर टाइम लग जेगा ना वाइड गुड न्यूस अपनी यह है कि फाइनली जो अपनी स्कोर्प्यून या माफिया स्कोर्प्यून वो निकल चुकी है भाई मुंबई से जी हाँ शिप पे भी चड़ चुकी है और साधी साथ शिप भी जो है वो मुंबई से निकल चुकी है मोज जाई मोज आप हमें इरान में जाके अपनी गाड़ी मिल जाएगी कब निकली कौन से शिप से निकली कब पहुचेगी वो सब डीटेल नहीं बताएंगे वो सीक्रे पर 24 तारीक से आज 10-11 तारीक हो चुकी है इतना डिले क्यों हुआ है सारी प्रोब्लम थी भाई कारनेट से रिलेटिड मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया था जब भी आप गाड़ी का कारनेट बनवाते हो देखो आप अपनी इंडिया गाड़ी कई भी ले जाना चात पर शायसे चोथा या पाँचव एपिसोड है तो होता कहा है जब आप कारनेट अप्लाई करते हो या जो एजनसी इंडिया में कारनेट इशू करती है वो आपसे एक लिस्ट मांगती है कि आप अपनी गाड़ी में क्या क्या स्पेर पार्ट क्या क्या टूल्स या फिर क्या क्या लगेज का समान ले जा रहे हो वो सारा कारनेट के टाइम पर ही डिकलेयर करना पड़ता है ताकि उस टाइम पर ही आपको जब कारनेट भेजे न तो एक लेटर देते हैं अपने लेटर हेड पे चापके कि यह यह समान गाड़ी के साथ जा रहा है अप्रूवड है तो कारनेट के बैसिस पे ही न सारा का समान आपका शिप में भेज देंगे बट हमारे साथ गलसीन क्या हूँआ humने कारनेट बनवा लिया था पहले ही और उस कारनेट में हमने सिरफ 8 से 10 homogeneous भी और उसके अलावा भी हमने बहुत समान रख लिया जैसे की मैट्रेस बनवाया था मैंने गाड़ी का पीछे स्टोरेज बोक्स बनवाया था बीच की सीड में स्टोरेज बोक्स था उपर का रैक था आगे की लाइट सी तो ये सब कुछ कारनेट में डिकलेर नहीं हो रखा था जिसकी वएसे भाई हमारी गाड़ी 10-15 दिन कस्टम में ही फसी रही क्योंकि देखो भाई कारनेट में डिकलेर करा नहीं था अब ये सारा समान ऐजा लगेज जा रहा था अलग से जिसके लिए हमने 24-25 रुपे एक्स्ट्रा भी पे करे है भाई पैसे तो लगे ही लगे बट इन समान को क्लियरेंस के लिए भाई 10-15 दिन लग गए जबकि अपनी जो कारनेट वाला समान दना जो उसमें डिकलेर था वो भाई कस्टम ओफिसर ने एक ही दिन में डिकलेर कर दिया कि हाँ जा सकता है लेकिन ये लगेज वाला समान 15 दिन ये एक तरह का डोक्युमेंट होता है या फाइनल डोक्युमेंट होता है जिसके बाद आप अपनी गाड़ी को कंटेनर में डाल के शिप पे चड़ा सकते हो तो ये लियो आने में भी ना दो दिन लग गए ते शायद से कोई कस्टम ओफिसर होते है वो ही ये इसू करते है तो वो ही था भाई क्लेरंस का बहुत ज़ादा पंगा चल रहा था वट ये घ़गे तरह का पूरा पोर्ट होता है इतना बड़ा कंटेनर होता है ये अपनी माफिया स्कोर्प्यों सागर लेकर जा रहा है कंटेनर के अंदर अ महोल है हलाकि मैं वहाँ पर थानी बट भाई मज़ा सा आ गया वीडियो देखके मैं उठा ना दिल खुश हो गया यह वीडियो देखके मैं खुद होता वहाँ पर तो अच्छे से व्लोग करते बट फिर भी फुटेज सागर ने बना के बहेज दी हमारे लिए तो कंटेनर में लोड होने के बाद बारी में अच्छे से चेन में बांदी जाती है टाइरों में ताकी हिलेना उसके बाद फिर कंटेनर के दोनों दर्वाजों को बंद कर दिया जाता है बहुत भाई बलकी से और हुज से दर्वाजे है बंद होने के बाद भाई कंटेनर में लगा दी जाती है सील और ये सील अब सीधा जाके खुलेगी इरान में बंदरवास जहां पर हमारी गाड़ी जाने वाली हो और हम अपने सामने खुलवाएंगे सील अब ये वाला कंटेनर जो है ना भाई वो शिप पे चड़ेगा और फिर शिप अपनी मटकती हुई पहुच जाएगी इरान के बंदरवास में बट अपडेट ये है कि शिप भी निकल चुकी है तो अगले 8-9 दिन में हमें गाड़ी मिल जाएगी और हम फिलाल फ्लाई कर बारा तारीक को दिली से दुबई दुबई में हम 4-5 दिन घूमेंगे मस्त वहां के व्लोग जाएंगे उसके बाद दुबई से जाएंगे हम बायरोड ओमान अपनी गाड़ी से नहीं बस या रेंट पे लेके दो तिन दिन ओमान में में मस्कट जो कैपिटल सिटी है वहां फिर ओमान से हम जाएंगे शिप या फैरी पकड़ के बंदर अबास एरान और फाइनली इरान में अपनी गाड़ी चुडवा के रोड ट्रिप कंटीनू करेंगे तर्की पूरा एरान पूरा यूरोप में काफी सारी कंट्रीज एंदेन यूके तो मजा आने वाले भाई मतल करना था वहाइं लू मई को कर दो माई करवाया ऑंडर आठ मई करवाया अब आठ माई से फाइनली जो यह वह वहाइं इस दध भार पर करते हैं पैकिंग चेकिंग कंफलीट और तुवद्शर कल लेके दुबई मिलेगे आप से कल के लोग में ऊके जी बागी चलो जी ठीक और मैंने ध्यान दिया कि पूरी वीडियो में मैंने प्राइस तो बताएं भाई कि मुंबई से इरान पोचाने में गाड़ी का टोटल खर्चा कितना आ रहा है आप लोगों से सब कुछ शेयर करी रहा हूं तो मैंने सोचा भी यह यह भी कर दिया जाए तो अपनी जो स्कॉर् अरिया में जो है वो अराउंड दो लाग दो लाग बीस हजार के आज पास में गाड़ी चली जाएगी और यह प्राइजीज में भाई डिपैंड करते हैं उपर नीचे होते रहते हैं तो कभी आट सो डॉलर कभी हजार डॉलर तो मैंने आपको टोटल पूरा पैकिज बता सब्सक्राइब करके चैनल पर बने रहा हो सो एक सो तस वीडियो जब शुरू हो जिए अभी तक तो हम इंडिया में थे बहुत सारे डोकुमेंट्स के आपको वीजियो दिये बहुत सारी इंफोमेटिव वीडियो दी बट अब एक्च्वल में जो कल से एपिसोड शुरू ह विलता हूं जी आपसे नहीं वीडियो में तिल ने गुडबाए और आज वालवेज तीखे रास्तों पर नहीं बढ़नों फीका अगर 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 अगर